तो hello everyone, very good afternoon all. स्वागत आप सभी का Nursing Adda247 में। मैं विवेक कुमार शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। और आज का ये वीडियो एक बड़ा खास है, क्यों? क्योंकि आज हम लोग एक विशेष मुद्दे पर बात करने वाले हैं, 80-20 रेशियो के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है, नॉर्सेट जो कि कॉमन एंट्रेंस है और उसमें एक पैटर्न लागू होता है 80-20। 80-20 आप सभी को अच्छे से पता होगा। जैसे अगर मान एक, एक छोटे से एग्जाम्पल के रूप में बोलूं मैं, तो जैसे मान लीजिए अगर एक 100 सीट है तो उस 100 में से 80% रिजर्वेशन टू द फीमेल्स और 20% टू द मेल्स होगा। तो सेम पैटर्न अब ईएसआईसी में भी आने वाला है। ये सेम पैटर्न अब ईएसआईसी में होने वाला है। और इसके ऊपर आपकी क्या राय रहने वाली है, क्या ये सही या क्या ये गलत, क्या है न्यूज़पेपर की कटिंग, क्या खास खबर है, ये पूरी बात मैं बताने वाला हूं। तो एक बार इस वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा और इस वीडियो को जल्दी से लाइक भी कर दीजिएगा। आइए देखते हैं क्या है पूरी खबर, क्या पूरी बात करने वाले हैं हम लोग। चलिए जल्दी से बात करूंगा आप लोगों से इसके बारे में एक बार फटाफट से। देखिए एक न्यूज़पेपर है, उसमें कटिंग भी आई है और पूरी बात भी बताएंगे हम आप लोगों को। देखिएगा जल्दी से, यहां पर एक न्यूज है, ईएसआईसी 80-20 महिला पुरुष आरक्षण नीति का हो रहा है विरोध। और विरोध होना क्या सही है या क्या गलत है, यह आपको भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है कि सही है या गलत है ये बात। देखिएगा, कर्मचारी राज्य बीमा निगम employ employ state insurance ESIC ने नर्सिंग अधिकारियों की भर्ती के लिए nursing officer recruitment common eligibility NORCET परीक्षा में 80-20 महिला पुरुष आरक्षण नीति को लागू करने के फैसले पर all India ESIC nursing officer federation employees federation ने इसके ऊपर आपत्ति जताई है। और बहुत सारे लोग फाइनली इसके ऊपर बोले हैं कि ये गलत है। क्यों? क्योंकि यहां पर सीधी सीधी लड़कों के लिए, या मैं बोलूं कि उन अभ्यर्थियों के लिए, उन मेल्स के लिए जो लंबे समय से तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए एक थोड़ा सा पार्शियलिटी की बात करेंगे हम लोग, गलत है। फेडरेशन का कहना है कि ईएसआईसी ने 3 अक्टूबर को हुई एक बैठक में इस मामले के अंतिम निर्णय लेने से पहले सभी पहलुओं और तर्कों पर गौर करने का आश्वासन दिया था। फेडरेशन ने 7 अक्टूबर को अपना तर्क दिया और 8 अक्टूबर को हुई एक सौ चौरानवेवीं कोऑपरेशन बैठक में फेडरेशन ने संबंधित परेशानी, परेशानियों को बिना ध्यान दिए हुए डायरेक्ट जल्दबाजी में यह फैसला आरक्षण नीति को लागू कर दिया, जो कि गलत है। हाँ, फेडरेशन का दावा है कि यह निर्णय कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम 1948 धारा 17 का उल्लंघन है, जिसमें कर्मचारियों की नियुक्ति, वेतन, भत्ते, अनुशासन, सेवा और अन्य शर्तों के लिए ईएसआईसी के नियमों और केंद्र सरकार के अधिकारी कर्मचारियों पर लागू करने का प्रावधान है।
इस कमेटी के महासचिव ने बताया कि भैया परीक्षा का आयोजन एम्स व अन्य केंद्र सरकार के अस्पताल नर्सिंग अधिकारी नियुक्त करने के लिए किया जाता है। हालांकि एम्स दिल्ली में और अन्य संस्थानों में 80-20 लिंग आधारित आरक्षण का पालन किया जाता है। अन्य केंद्रीय सरकारी संस्थानों में जैसे कि राम मनोहर लोहिया अस्पताल में ऐसा नहीं है, लेकिन अब ईएसआईसी ने इसको लागू कर दिया है। हाँ, लिंग आधारित आरक्षण का प्रस्ताव असमान और असंवैधानिक है, इसमें योग्य उम्मीदवारों को समान अवसर नहीं मिलेगा। सीधी सी बात है, महिलाओं को ज्यादा अवसर मिल रहा है, पुरुषों को ज्यादा अवसर नहीं मिल रहा है। हाँ, फेडरेशन ने इस नीति का वापस लेने की मांग करते हुए ईएसआईसी से तुरंत कार्रवाई करने की मांग की है। फेडरेशन ने कहा है कि अगर अगले कुछ हफ्तों में यह नीति वापस नहीं ली गई तो यह हड़ताल और बढ़ा देंगे वो लोग, और विरोध प्रदर्शन और हड़ताल अच्छे से करेंगे वो लोग। देखिए पूरी कहानी समझाता हूं क्या है कि भैया बैठक हुई 7 अक्टूबर को ईएसआईसी की बैठक हुई, 7 अक्टूबर को ईएसआईसी की बैठक हुई और उन्होंने एक निर्णय ले लिया 8 अक्टूबर को, 8 अक्टूबर को एक डिसीजन लिया उन्होंने कि भैया अब से ईएसआईसी का जो nursing officer recruitment होगा वो अकॉर्डिंग टू नॉर्सेट पैटर्न या नॉर्सेट के अधीन होगा, जिसमें 80-20 का रेशियो चलेगा, जिसमें क्या रहेगा, 80-20 का रेशियो रहेगा, जो कि पूरी तरीके से असंवैधानिक है, जो कि असमान है, क्योंकि सभी स्टूडेंट्स को बराबर रिजर्वेशन मिलना चाहिए, मेल फीमेल को रिजर्वेशन इस तरीके से नहीं होना चाहिए। लेकिन फिर भी इन्होंने भी 80-20 के रेशियो को कर दिया है, जो कि सरासर एक आ, कह सकते हैं कि उन लड़कों के लिए, उन मेल्स के लिए थोड़ा सा गलत है। हाँ, साथ ही साथ यहां पर अभी इस फैसले के ऊपर बहुत विरोध चल रहा है, अभी इस फैसले के ऊपर बहुत विरोध चल रहा है, आप लोग देख सकते हैं। और ये पूरी खबर है संध्या टाइम्स के न्यूज़पेपर की खबर है ये, इसके ऊपर काफी अभी विरोध चल रहा है, लेकिन अभी इसके ऊपर पूरा फैसला कब इंप्लीमेंट होगा, कब लागू होगा, जो आपको जल्दी बता दिया जाएगा। लेकिन अभी ईएसआईसी 80-20 रेशो आप लोगों के हिसाब से आप बताइएगा जरूर कि क्या ये फैसला सही है या गलत है, और इस फैसले को क्या आपको समर्थन करना चाहिए या इसका विरोध करना चाहिए। हम यहां ये नहीं कहते कि भैया यहां पर महिलाओं को आरक्षण नहीं मिलना चाहिए, बिल्कुल आरक्षण मिलना चाहिए, लेकिन लेकिन समान आरक्षण मिलना चाहिए। अगर 50-50% भी रखे तो भी सही रहेगा, लेकिन 80-20 का थोड़ा सा जो है वो असामान्य है, असंवैधानिक है, असमान है, तो इसके ऊपर विरोध कर रहे हैं फेडरेशन के अधिकारी, लेकिन अधिकारियों ने अभी कोई इस पर ध्यान नहीं दिया है। लेकिन जल्दी, जैसा कि एक संस्थान, एक नर्सिंग फेडरेशन ने जल्दी बोला है कि अगर ये फैसला वापस नहीं लिया गया तो इसके ऊपर हड़ताल करेंगे वो लोग, धरना प्रदर्शन करेंगे। तो आपकी राय के अनुसार जरूर बताइएगा कि आपकी राय क्या है, क्या ये फैसला सही है या नहीं है, क्या ये फैसला गलत है, और अगर गलत है तो इसका क्या सही जो है निर्धारण होना चाहिए। लेकिन Nursing Adda247 की तरफ से हम लोग आपके इस सपोर्ट में, इस आक्रोश में साथ हैं। और अगर बात करूं मैं तो आप लोगों को क्या फील हो रहा है कि क्या ये जो डिसीजन है 80-20 का, क्या वो सही है? और अगर आपको सही लग रहा है तो फिर आने वाले सालों में क्या इसको कंटिन्यू करना चाहिए? जल्दी से कमेंट करके जरूर बताइएगा। थैंक यू सो मच आप सभी को, आप ये पूरी खबर बताने के लिए ये सेशन किया गया और आगे भी मैं इसके बारे में और भी बहुत सारी खबर बताता रहूंगा। तो थैंक यू सो मच आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हम लोग मिलेंगे आपसे अगले नए सेशन में। टिल देन अगर आपको ये सेशन पसंद आया तो इसको जरूर लाइक करिएगा, कमेंट जरूर करिएगा क्या आपकी नजर में ये फैसला सही है या नहीं, क्या ये सही या ये गलत। तो thank you so much, bye bye, all the very best.